पिछली कक्षा में हम लोगों ने कविता को पढ़ा था तथा इसके शब्दार्थ किए थे। आज की कक्षा में हम इस कविता के प्रश्न उत्तर करेंगे। पाठ्यपुस्तक के अंतर्गत जो प्रश्न आए हुए हैं, उनमें से प्रथम प्रश्न है, कवि को ऐसा विश्वास क्यों है कि उसका अभी अंत नहीं होगा? उत्तर है, कवि को ऐसा विश्वास इसलिए है कि उसका अंत अभी नहीं होगा क्योंकि कवि जीवन के प्रति निराश नहीं है। वह उत्साह व ऊर्जा से भरा हुआ है। उसके जीवन रूपी वन में अभी अभी वसंत का आगमन हुआ है। अभी उन्हें युवाओं को उत्साहित करने जैसे अनेक कार्य करने हैं। प्रश्न दो, फूलों को अनंत तक विकसित करने के लिए कवि क्या प्रयास करता है? उत्तर, कवि उनका आलस्य छीन लेना चाहता है। वह उन्हें सदैव अनंत समय तक खिले रहने के लिए प्रेरित करना चाहता है। कवि उन फूलों को अपने नव जीवन रूपी अमृत से सिंचित करना चाहता है। प्रश्न तीन, कवि पुष्पों की तंद्रा और आलस्य दूर हटाने के लिए क्या करना चाहता है? उत्तर, कवि पुष्पों की तंद्रा और आलस्य दूर हटाने के लिए अपने स्वप्न से भरे कोमल हाथों को अलसाई हुई कलियों पर फेरते हुए प्रभात का संदेश देकर उन्हें जगाना चाहते हैं। खुशियों रूपी अमृत से उनके जीवन को सींच कर हरा भरा करना चाहते हैं। प्रश्न चार, वसंत को ऋतुराज क्यों कहा जाता है? उत्तर, वसंत में मौसम सुहावना होता है। पेड़ों से पुराने पत्ते झड़ते हैं और नए पत्ते आते हैं। कोयल नए संदेश देती है। चारों ओर हरियाली व खुशहाली छा जाती है। इसी कारण वसंत को ऋतुराज कहा जाता है। पाठ्यपुस्तक के अलावा कुछ अन्य प्रश्न हैं जो परीक्षा उपयोगी है। प्रश्न एक, कवि ध्वनि कविता के माध्यम से क्या संदेश देना चाहते हैं? उत्तर, कवि ध्वनि कविता के माध्यम से निराश लोगों को उत्साह व उल्लास से युक्त जीवन जीने की कला सिखाना चाहते हैं। प्रश्न दो, कवि कविता के माध्यम से क्या दर्शाना चाहते हैं? उत्तर, कवि इस कविता के माध्यम से प्रकृति की मदद से मानव के मन की भावनाओं को दर्शाना चाहते हैं। अंतिम प्रश्न, ध्वनि कविता के लेखक कौन हैं? उत्तर, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला।